फीवर यानि बुखार के समय में हमारा सरीर गरम क्यों हो जाता है? जब हमारे सरीर में हानी कारक वायरेस या जिवाडू आ जाते हैं तो हमारा सरीर उन वायरेस को नश्ट करने के लिए हमारे सरीर का तापमान बढ़ा देता है जब हमारे सरीर में इम्म्यूनिटी सिस्टम को पता चलता है कि हमारे सरीर में हानी कारक वारे से जिवाडू है तो वह एक प्रोजेन नाम का रसायन छोड़ता है हमारे सरीर में इस्तित हाइपोथलेमस जो हमारे सरीर के तापमान को नियंतर्ड करता है इसे प्रोजेन के बारे में फता चलता है तो वाँ शरी के तापमान को बढ़ा देता है यही कारण है कि बुखार आने पर हमारे शरी का तापमान बढ़ जाता है जिस से हमारा सरीर गर्म रहता है ऐसे हैं अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें धन्यवाद